Hindi Sahitya Sampoorana Ghatanachakra quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, आज हम करेंगे घटना चक्र का पार्ट 100 यानी 100। तो चलिए देखते हैं अपने अगले प्रश्न, गौर करेंगे। कालिदास हजारा, कालिदास हजारा की रचना किसने की? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन डी, कालिदास ने। कालिदास ने कालिदास हजारा की रचना की। Tgt परीक्षा 2002 में आया हुआ प्रश्न है। व्याख्या देखें, गौर करेंगे दोस्तों। रीतिकालीन कवि कालिदास, कालिदास कौन से काल के कवि हैं? Reetikaal के कवि हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो देखते हैं, रीतिकालीन कवि कालिदास ने कालिदास हजारा की रचना की। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने सुंदरी तिलक में रीतिकालीन कवियों का संकलन किया है, ठीक है। और जो भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं उन्होंने सुंदरी तिलक, सुंदरी तिलक में रीतिकालीन कवियों का संकलन किया है। ये बात भी महत्वपूर्ण है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य भी देख लेते हैं, गौर करेंगे दोस्तों। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, कालिदास का पूरा नाम कालिदास त्रिवेदी था। क्या था? कालिदास त्रिवेदी। इनका जम्बू नरेश जोगजीत सिंह, ठीक है, इनका जम्बू नरेश जोगजीत सिंह के यहाँ रहना पाया जाता है, जिनके लिए संवत सत्रह सौ उनचास यानी 1749 में इन्होंने वर वधु विनोद, ध्यान से सुने, वर वधु विनोद बनाया। यह नायिका भेद और नखशिख की पुस्तक है। किससे संबंधित पुस्तक है? नायिका भेद और नखशिख वर्णन से संबंधित पुस्तक है वर वधु विनोद, ठीक है। अगला बिंदु देखते हैं, बत्तीस कवितों की, बत्तीस कवितों की इनकी एक छोटी सी पुस्तक है दोस्तों, जिसका नाम है जंजीरा बंद। जंजीरा बंद बत्तीस कवितों की कालिदास की एक छोटी सी पुस्तक है, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, गौर करेंगे। हालात ए कन्हैया, हालात ए कन्हैया किसकी रचना है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, अमीर खुसरो। हम अमीर खुसरो की रचना है हालात ए कन्हैया। व्याख्या देखते हैं। हालात ए कन्हैया अमीर खुसरो की रचना है। इनके द्वारा नजरान ए हिंद, नजरान ए हिंद नामक एक और ग्रंथ की रचना का उल्लेख मिलता है, ठीक है। तो दो रचनाएं मिली हैं किसकी? अमीर खुसरो की। कौन कौन सी? हालात ए कन्हैया और नजरान ए हिंद, ठीक है, नजरान ए हिंदी, हिंदी है दोस्तों, ध्यान दें, नजरान ए हिंदी, ठीक है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, गौर करेंगे, हिंदी नवरत्न, हिंदी नवरत्न के लेखक कौन हैं? तो ऑप्शन सी मिश्र बंधु। मिश्र बंधु की रचना है हिंदी नवरत्न। Tgt पुनर्परीक्षा 2004 का प्रश्न है ये। व्याख्या देखते हैं, गौर करेंगे दोस्तों, हिंदी भाषा के मानकीकरण की दृष्टि से 20वीं शती का प्रथम चरण अत्यंत महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो जो 20वीं शती का पहला चरण है वो बहुत महत्वपूर्ण है। किस दृष्टि से? हिंदी भाषा के मानकीकरण की दृष्टि से। ठीक है, इस काल में जिन विद्वानों ने सक्रिय भूमिका निभाई उनमें मिश्र बंधुओं, मिश्र बंधु कौन कौन थे? ये तीन भाई थे। इनका नाम है गणेश बिहारी मिश्र, श्याम बिहारी मिश्र, सुखदेव बिहारी मिश्र। ठीक है, इनका नाम सर्वोपरि है। आगे देखते हैं, हिंदी नवरत्न तथा मिश्र बंधु विनोद, जो कि तीन भागों में है, 1913 में आया था मिश्र बंधु विनोद। ठीक है, ये मिश्र बंधुओं की रचना है, तो ध्यान रखेंगे दोनों रचनाएं बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, गौर करेंगे, हिंदी नवरत्न, हिंदी नवरत्न एक आलोचनात्मक कृति है जिसके आलोचक रचनाकार कौन है, ये पूछा गया है। तो ऑप्शन बी मिश्र बंधु, मिश्र बंधु की आलोचनात्मक कृति है हिंदी नवरत्न। अगला प्रश्न है दोस्तों, गौर करेंगे, माधव विलास, माधव विलास के रचनाकार कौन हैं? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन ए लल्लू लाल। लल्लू लाल की रचना है माधव विलास। पीजीटी परीक्षा 2009 में आया हुआ प्रश्न है। व्याख्या देखते हैं, गौर करेंगे दोस्तों, माधव विलास जो कि 1817 के रचनाकार लल्लू लाल हैं। फिर से सुने, माधव विलास जो कि 1817 में आई रचना है जिसके रचनाकार लल्लू लाल हैं। इनकी अन्य प्रमुख रचनाएं हैं, ध्यान देंगे दोस्तों, सिंहासन बत्तीसी, सिंहासन बत्तीसी जो कि 1801 में आई हुई रचना है। इसके बाद है बेताल पच्चीसी, बेताल पच्चीसी भी 1801 में आई हुई रचना है। फिर है माधोनल, माधोनल भी 1801 में आई हुई रचना है। फिर है दोस्तों शकुंतला, शकुंतला 1801 में आई हुई रचना है। और फिर है प्रेम सागर, ठीक है, प्रेम सागर भी लल्लू लाल की रचना है। ठीक है, ध्यान रखें, दो रचनाएं इसमें बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं, सिंहासन बत्तीसी और प्रेम सागर। ठीक है, तो ध्यान रखें लल्लू लाल की रचनाएं हैं ये। और चार रचनाएं जो कि 1801 में आई, लल्लू लाल की रचनाएं हैं। कौन कौन सी? सिंहासन बत्तीसी, बेताल पच्चीसी, माधोनल, शकुंतला। बाकी एक अन्य रचना इनकी प्रेम सागर है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य भी देख लेते हैं दोस्तों। सदल मिश्र, सदल मिश्र की चंद्रावती अथवा नासिकेतोपाख्यान, ठीक है, सदल मिश्र की चंद्रावती अथवा नासिकेतोपाख्यान को संस्कृत से खड़ी बोली में अनुदित किया गया है। ठीक है, ध्यान रखें, संस्कृत से खड़ी बोली में अनुदित की हुई रचना है ये, और बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है और ये पूछी जाती है। ठीक है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। आगे देखते हैं, राम प्रसाद निरंजनी। राम प्रसाद निरंजनी ने योग वशिष्ठ एवं सदा सुखलाल ने सुख सागर की रचना की। ठीक है, जितने भी बिंदु आपसे डिस्कस किए जा रहे हैं सभी अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण हैं, आप अच्छे से इन्हें पढ़ें। ठीक है, तो राम प्रसाद निरंजनी निरंजनी ने योग वशिष्ठ की रचना की और सदा सुखलाल ने सुख सागर की रचना की। ठीक है, और ध्यान रखें, और सदल मिश्र की चंद्रावती अथवा नासिकेतो उपाख्यान को संस्कृत से खड़ी बोली में अनुदित किया। तो ये कुछ बातें हैं, महत्वपूर्ण हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, गौर करेंगे, इनमें से कौन सी नागा अर्जुन द्वारा रचित न, रचना नहीं है? ठीक है, इनमें से कौन सी नागा अर्जुन द्वारा रचित रचना नहीं है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, कला और बूढ़ा चांद। कला और बूढ़ा चांद नागा अर्जुन की रचना नहीं है। ठीक है, बाकी पाषाणी, चंदना और रविंद्र के प्रति नागा अर्जुन की रचनाएं हैं। ठीक है, और कला और बूढ़ा चांद किसकी रचना है दोस्तों? सुमित्रा नंदन पंत की रचना है। ठीक है, सुमित्रा नंदन पंत की रचना है कला और बूढ़ा चांद। ठीक है, इंपॉर्टेंट रचना है, आती है ये सुमेलित वाले प्रश्नों में। ठीक है, ध्यान रखें। अगला प्रश्न है दोस्तों, गौर करेंगे, निम्न में से Hindi sahitya का अतीत, Hindi sahitya का अतीत किसने लिखा? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने Hindi sahitya का अतीत नाम से हिंदी साहित्य की पुस्तक लिखी। ठीक है, व्याख्या देखते हैं।
गौर करेंगे दोस्तों, Hindi sahitya का अतीत भाग एक और भाग दो आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र का आलोचनात्मक ग्रंथ है। कैसा ग्रंथ है? आलोचनात्मक ग्रंथ है। ठीक है, इनके अन्य आलोचनात्मक ग्रंथ भी हैं जिन पर हम चर्चा करेंगे, तो ध्यान देंगे दोस्तों। बिहारी का वाग्विभूति, बिहारी का वाग्विभूति, ठीक है। फिर है वांग में विमर्श, वांग में विमर्श। फिर है हिंदी का समसामयिक साहित्य, हिंदी का समसामयिक साहित्य। फिर है हिंदी नाट्य साहित्य का विकास, हिंदी नाट्य साहित्य का विकास। ये इनके अन्य आलोचनात्मक ग्रंथ हैं। किसके? विश्वनाथ प्रसाद मिश्र के। ठीक है, आगे देखते हैं। शुक्ल जी यानी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने अपनी आलोचना के लिए सगुणोपासक भक्त कवियों को चुना। किसको चुना? सगुणोपासक भक्त कवियों को चुना। तो मिश्र जी ने रीतिकालीन कवियों को, को चुना और बिहारी एवं घनानंद उनके प्रिय कवि हैं। ठीक है, बिहारी और घनानंद उनके प्रिय कवि हैं। तो ये कुछ बातें हैं, ध्यान रखें। अगला प्रश्न है दोस्तों, Hindi sahitya का अतीत भाग एक और दो साहित्य इतिहास ग्रंथ के लेखक कौन है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र हैं हिंदी साहित्य का अतीत भाग एक और दो साहित्य इतिहास ग्रंथ के लेखक। ठीक है, आपको यहाँ एक महत्वपूर्ण और बात बता दूं, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने Aadikaal को श्रृंगार काल भी कहा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम्स में पूछा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, Hindi sahitya का अतीत, Hindi sahitya का अतीत नामक इतिहास ग्रंथ के रचनाकार का नाम पूछा गया है। तो अभी हमने पढ़ा दोस्तों, रिपीटेड प्रश्न है ये, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। ठीक है, ध्यान रखें। अगला प्रश्न है दोस्तों, आत्मबोध, आत्मबोध किसकी रचना है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी गोरखनाथ। गोरखनाथ की रचना है आत्मबोध। ठीक है, गोरखनाथ कौन थे, कौन थे? तो गोरखनाथ प्रवर्तक थे। किसके? हठ योग के प्रवर्तक थे। देखते हैं व्याख्या, गौर करेंगे। आत्मबोध नामक ग्रंथ के रचनाकार हठ योग के प्रवर्तक गोरखनाथ हैं। ठीक है, ध्यान रखें। इनकी अन्य रचनाएं हैं दोस्तों, सबदी, पद, प्राण संकली, शिष्या दर्शन, नर वैबोध, अभय मात्रा, अभय मात्रा जोग, पंद्रह तिथि, सप्तवार, मच्छिंद्र, गोरखबोध, रामावली, ज्ञान तिलक, ज्ञान चौतीसा, पंचमात्रा। ठीक है, तो ये कुछ गोरखनाथ की प्रमुख रचनाएं हैं, आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों, रिपीटेड प्रश्न है वही, आत्मबोध किसकी रचना है? तो अभी हमने पढ़ा गोरखनाथ की रचना है आत्मबोध। अगला प्रश्न है दोस्तों, इनमें से किस ग्रंथ में सबसे प्राचीन गद्य, सबसे प्राचीन गद्य का नमूना द्रष्टव्य है? तो सही उत्तर है इसका ऑप्शन ए, गोरखसार में। ठीक है, गोरखसार में सबसे प्राचीन गद्य का नमूना द्रष्टव्य है। दिल्ली केंद्रीय विद्यालय पीजीटी परीक्षा 2015 में पूछा गया प्रश्न है ये। व्याख्या देखते हैं, गौर करेंगे दोस्तों। गोरखनाथ साहित्य के आरंभकर्ता माने जाते हैं। गोरखनाथ साहित्य के, ऐसे है ये पंक्ति, गोरखनाथ नाथ साहित्य के आरंभकर्ता माने जाते हैं। वे सिद्ध मत्स्येंद्र नाथ के शिष्य थे। अच्छा, यहाँ पर प्रश्न भी पूछा जाता है कि गोरखनाथ किसके शिष्य थे, तो आप बताएंगे कि सिद्ध मत्स्येंद्र नाथ के शिष्य थे। कहीं कहीं मत्स्येंद्र नाथ को मच्छंदर नाथ के नाम से भी जाना जाता है। तो ये कुछ बातें हैं ध्यान रखने वाली हैं, आप ध्यान रखें। किंतु उन्होंने सिद्धों के मार्ग का विरोध किया था। किसने? गोरखनाथ ने। ठीक है, गोरखपंथी साहित्य के अनुसार आदिनाथ स्वयं शिव थे। आदिनाथ स्वयं शिव थे, उनके बाद मत्स्येंद्र नाथ हुए। ठीक है, जिनके आचरण का विरोध उनके शिष्य गोरखनाथ ने किया था। गोरखनाथ के काल को लेकर विभिन्न विद्वानों में मतभेद भी पाए जाते हैं। ठीक है, गोरखनाथ कृति गोरखसार में सबसे प्राचीन गद्य का नमूना प्राप्त होता है। गोरखनाथ की एक कृति है गोरखसार, जिसमें सबसे प्राचीन गद्य का नमूना प्राप्त होता है। तो ये बातें आप ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों, गौर करेंगे, कौल ज्ञान निर्णय, कौल ज्ञान निर्णय के रचनाकार कौन है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों मत्स्येंद्र नाथ। मत्स्येंद्र नाथ की रचना है कौल ज्ञान निर्णय। ठीक है, ध्यान रखें, व्याख्या में भी यही है कि कौल ज्ञान निर्णय मत्स्येंद्र नाथ की रचना है। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों, गौर करेंगे, देहाती दुनिया, देहाती दुनिया के रचनाकार कौन है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी शिव पूजन सहाय। शिव पूजन सहाय की रचना है देहाती दुनिया। ठीक है, Tgt पुनर्परीक्षा 2004 में आया हुआ प्रश्न है। व्याख्या देखते हैं, गौर करेंगे दोस्तों, शिव पूजन सहाय Hindi Sahitya के उपन्यासकार, कहानीकार, संपादक एवं पत्रकार थे। ठीक है, ये भाषा के जादूगर के रूप में प्रसिद्ध हुए। तो आपसे पूछा जा सकता है कि भाषा के जादूगर के रूप में प्रसिद्ध कौन हुए थे, तो आप बताएंगे शिव पूजन सहाय। ठीक है, आगे देखते हैं, कुछ कुछ में संकलित निबंधों में उन्होंने तुच्छ से तुच्छ विषय को अपनी रोचक रचना शैली में से मोहक बना दिया है। ठीक है, तुच्छ से तुच्छ विषय की को अपनी रोचक रचना शैली से मोहक बना दिया है। किसमें? कुछ में। कुछ क्या है? इनके निबंधों का संकलन है। ठीक है, आगे देखते हैं, आत्मा भी व्यंजना, शिष्ट हास्य, मार्मिक व्यंग्य और अनौपचारिक। ठीक है, लेकिन परिष्कृत परिमार्जित शैली के कारण शिव पूजन सहाय का Hindi nibandh साहित्य में विशेष तथा महत्वपूर्ण स्थान है। ठीक है, इनके प्रारंभिक लेख लक्ष्मी, मनोरंजन, पाटलिपुत्र आदि पत्रिकाओं में प्रकाशित होते हैं। किसमें प्रकाशित होते हैं? लक्ष्मी, मनोरंजन, पाटलिपुत्र आदि पत्रिकाओं में। ठीक है, आगे देखते हैं, इनकी प्रमुख रचनाएं हैं दोस्तों देहाती दुनिया, जो कि 1926 में आई हुई रचना है। फिर है मतवाला माधुरी, जो कि 1924 में आई हुई रचना है। फिर है गंगा, जो कि उनतीस, उन्नीस सौ इकतीस में आई हुई रचना है, 1931। फिर है जागरण, 1932 में आई हुई रचना है। फिर है हिमालय, जो कि 1946 में आई हुई रचना है। फिर है साहित्य, जो कि 1950 में आई हुई रचना है। फिर है वही दिन वही लोग, वही दिन वही लोग 1965 में आई हुई रचना है। फिर है दोस्तों मेरा जीवन, मेरा जीवन 1985 में आई हुई रचना है। इसके बाद है स्मृति शेष, स्मृति शेष उन्नीस सौ चौरानवे में आई हुई रचना है। और फिर है हिंदी भाषा और साहित्य, हिंदी भाषा और साहित्य 1996 में आई हुई इनकी रचना है। किसकी? शिव पूजन सहाय की। ठीक है, तो ध्यान रखें दोस्तों, इंपॉर्टेंट व्याख्या है।
तो दोस्तों हमारा आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।